Hello and welcome back to our channel healthcare tutorials. आज हम बात कर रहे हैं सब्जेक्ट psychology के बारे में और जो हमारा टॉपिक चल रहा था personality का, आज हम उसी को कंटिन्यू करेंगे आगे भी। आ, तो सबसे पहले इन्फॉर्म आपको ये कर देना चाहता हूँ कि नोट्स जो हैं पूरे के पूरे psychology सिलेबस के मैंने प्रीवियस वीडियोस में भी दिए हैं और इस वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक आपको मिल जाएगा, आप वहाँ से जा करके फिर से डाउनलोड कर सकते हैं जिन लोगों ने नहीं किए हैं। तो वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। तो आज के जो हमारे टॉपिक होंगे वो आज हम डील करेंगे theories of personality. कई लोगों ने कमेंट्स में रिकमेंड भी किया theories of personality के बारे में ज़रूर डिस्कस करें, तो आज हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। सारी थ्योरीज जो इंपॉर्टेंट थ्योरीज हैं उनके बारे में डील आउट करेंगे। यहाँ पर इंपॉर्टेंट थ्योरी की अगर यहाँ पर बात करते हैं तो personality में दो ही थ्योरीज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट मानी जाती हैं, एक तो psychoanalytic theory और एक एरिक्सन की डेवलपमेंटल थ्योरी। तो इनके बारे में आज हम चर्चा करेंगे, जो psychoanalytic theory है उसके बारे में भी और जो आपके एरिक्सन की थ्योरी है उसके बारे में भी। साथ ही साथ हम जो सिगमंड फ्रायड की stages of personality development की स्टेजेस हैं उनके बारे में भी यहाँ पर हम टोटल डिस्कस आउट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहली थ्योरी से, psychoanalytic theory. Psychoanalytic theory जो है ये सिगमंड फ्रायड जो थे उन्होंने ये थ्योरी प्रपोज्ड की थी। इन्होंने इस थ्योरी में ये बताया जब व्यक्ति एक personality में डेवलप कर रहा होता है तो वो एजेस में डेवलप कर रहा होता है और ये क्या रहता है कि इन्होंने इन चीज़ों को समझाने के लिए personality के तीन कंपोनेंट प्रोवाइड किए। ये तीन कंपोनेंट क्या है? एक है इड, एक है ईगो और तीसरा है सुपर ईगो। तीन कंपोनेंट इन्होंने ये बताए यहाँ पर। आ, अब इसमें अगर आप, मैं इन तीनों के कैरेक्टरिस्टिक्स अभी आपको बताऊंगा कि इन तीनों के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और ये किस तरीके से personality को डेवलप करते हैं, ये सारी चीज़ें मैं इसमें आपको डिस्कस आउट करूँगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इड की। इड जो है वो प्लेजर प्रिंसिपल पर वर्क करता है। प्लेजर प्रिंसिपल पर यहाँ पर कैसे वर्क करता है? व्यक्ति जब इड वाली personality का होता है या इस स्टेज में होता है कि वो इड personality को फॉलो कर रहा होता है, तो यहाँ पर उसको ऐसा लगता है कि जो चीज़ें अच्छी हैं या जिन चीज़ों में आनंद आ रहा है, मज़ा आ रहा है, वो चीज़ें उसको करनी है, वो चीज़ें उसको चाहिए लाइफ स्टाइल में, अपनी लाइफ में वो चीज़ें उसको नीडेड हैं। तो ये होता है प्लेजर प्रिंसिपल। प्लेजर प्रिंसिपल जो है ज़्यादातर इड personality में देखने को मिलेगा और इड personality के लोग ज़्यादातर यंग एज के होते हैं और उनमें ज़्यादातर आपको ऐसा देखने को मिलता है। उसके बाद जो नेक्स्ट आ जाता है वो आ जाता है ईगो। ईगो जो है वो इससे थोड़ा सा और एडवांस्ड होता है और इसको यहाँ पर बोला जाता है रियलिटी प्रिंसिपल। ये जो ईगो है वो रियलिटी प्रिंसिपल पर वर्क करता है। कैसे? व्यक्ति देखता है कि चीज़ों के लिए सही समय क्या है, वो ये देखता है कि कौन सी चीज़ किस समय करनी चाहिए, किस समय नहीं करनी चाहिए। अगर कोई चीज़ उसको फन लविंग है या फिर उसको मज़ा दे रही है, उसको आनंद दे रही है, लेकिन अगर उसका टाइम नहीं है तो वो उस चीज़ को तब तक नहीं करता जब तक कि उसका राइट टाइम नहीं है। तो इसीलिए इसको बोला गया यहाँ पर रियलिटी प्रिंसिपल। व्यक्ति वास्तविकता में जीने की कोशिश करता है। ये जो एज होती है, आप देखेंगे इस personality की जो एज होती है, ज़्यादातर लोग इस personality में जब आते हैं तो उनकी एज जो है वो मिडिल एज होती है, एडल्टहुड की एज होती है, तो उसमें ज़्यादातर आपको ऐसा देखने को मिलता है।
उसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पर कंपोनेंट बताया सुपर ईगो। सुपर ईगो जो है वो आपको ज़्यादातर उन लोगों में देखने को मिलेगा जो लेट एडल्टहुड या फिर ओल्डर एज की तरफ जा रहे हैं, उनमें ज़्यादातर आपको देखने को मिलेगा। ये जो एज होती है या जो ये जो सुपर ईगो कैरेक्टर होता है, इसके अंदर व्यक्ति जो है वो अपने खुद के प्रिंसिपल्स बनाता है। इसको यहाँ पर एक नाम भी दिया गया है परफेक्शन प्रिंसिपल। ये परफेक्शन प्रिंसिपल पर रन करता है व्यक्ति, अपने खुद के प्रिंसिपल्स बनाता है, अपने खुद के ऐसे प्रिंसिपल बनाता है जिनमें कि वो परफेक्ट दिखे। तो उन चीज़ों को करता है जो उसके प्रिंसिपल्स में आती हैं, उन चीज़ों को नहीं करता है जो उसके प्रिंसिपल्स में नहीं आती हैं। That's all simple. तो ये तीन जो हैं फ्रेड ने, सिगमंड फ्रेड ने यहाँ पर आपको ये बताया कि ये तीन कंपोनेंट्स होते हैं जो कि personality को रन करते हैं थ्रू आउट द लाइफ. आपने देखा मैंने एजेस भी यहाँ पर आपको क्लियर कर दी हैं कि किन किन एजेस में ऐसा आपको देखने को मिल सकता है। हालांकि कोई ज़रूरी नहीं है कि इन्हीं एजेस में ये चीज़ें आपको देखने को मिलें। कई लोग इड वाली personality ओल्ड एज में भी शो करते हैं, कई लोग ईगो वाली personality यंग एज में भी शो करते हैं। तो ऐसा कुछ कंपल्शन नहीं है, लेकिन मेजरली ऐसा आपको देखने को मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट बात कर लेते हैं यहाँ पर सिगमंड फ्रेड ने जो स्टेजेस यहाँ पर प्रोवाइड की personality development की, जिनको बोला गया Sigmund Freud stages of personality development, उनके बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो इन्होंने जो स्टेजेस बताई वो ओरल बताई है, एनल बताई है, फैलिक बताई है, लेटेंट बताई है और जेनाइटल बताई है। ये पांच स्टेजेस यहाँ पर आपको बताई गई हैं। मैं एक एक करके उनके फिगर्स भी रिप्रेजेंट करूँगा और एक चार्ट भी रिप्रेजेंट करूँगा जिसमें कि काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन दी गई है कि उनकी एज क्या है, करेक्टरिस्टिक्स क्या है, ये सारी चीज़ें जो है, परफॉर्मेंस टास्क कौन से परफॉर्म कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको उसमें बताई गई हैं, तो वो भी मैं आपको प्रेजेंट करूंगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो उनकी पहली स्टेज आ जाती है ओरल की। ओरल जो स्टेज है वो जीरो टू टू ईयर्स की है, मतलब जब से बच्चा पैदा होता है तब से दो साल तक जब रहता है तो वो ओरल स्टेज में यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। ओरल स्टेज में बस इन्होंने इतना बताया personality development क्या रहता है, बच्चा जो है वो फीडिंग के लिए जो है अलग अलग इंडिकेशंस देता है, क्राई करता है, दूसरी चीज़ थम थम सकिंग वगैरह उसके personality में रहता है। ये कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि वहाँ पर रहते हैं और अपनी बात को कहने के लिए, अपनी बात को स्पष्ट करने के लिए बच्चा रोता है या कोई सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन देता है। यही सारी चीज़ें यहाँ पर आपको ओरल स्टेज में बताई गई हैं। ओरल स्टेज के बाद जो नेक्स्ट आपको एज देखने को मिल जाती है वो आ जाती है एनल की। एनल या रेक्टल इसको बोला गया है। ये एक ऐसी एज आ जाती है जो कि दो से तीन साल तक बच्चा इसी एज में रहता है। जब वो दो से तीन साल तक के पीरियड में होता है वो इसी स्टेज में रहता है और साथ ही साथ इसमें बच्चा सोसाइटी के लिए थोड़ा सा रेस्पॉन्सिबल हो जाता है, वो कुछ रेस्पॉन्स जनरेट करने लग जाता है। जैसे कि बच्चे को अगर किसी ने बुलाया तो वो आ जाता है, बच्चे से कोई चीज़ मांगी उसने दे दी, इस तरीके से वो सोसाइटी को कुछ रिस्पॉन्स क्रिएट करना शुरू कर देता है। साथ ही साथ बड़ा जो चेंज आता है, जिसका नाम पड़ा है जिस वर्ड पे, वो भी यहाँ पर वो करने लग जाता है, जैसे मतलब कि bowel control and जो यूरिन कंट्रोल है, ब्लैडर कंट्रोल जिसको बोला जाता है, वो सीख लेता है और उसको फॉलो करने लग जाता है। मतलब कब उसको यूरिन पास आउट करना है, कब कंट्रोल करना है, कहाँ करना है, ये सारी चीज़ें यूरिन और स्टूल दोनों के लिए वो फॉलो करने लग जाता है। ये एक चेंज आपको देखने को मिलता है। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेज आ जाती है वो फैलिक आ जाती है। फैलिक जो स्टेज है वो थ्री टू सेवन ईयर्स की है। थ्री टू सेवन ईयर्स का बच्चा रहता है यहाँ पर, और ये जो बच्चा है वो अब personality को ग्रो करते करते उसको जो सबसे आ, पहले जो चीज़ पता चलती है वो ये आ जाती है सेक्सुअलिटी, डिफरेंस इन सेक्सुअलिटी। ये मेल हैं तो क्यों मेल हैं, ये फीमेल हैं तो क्यों फीमेल हैं, ठीक है, या मेल और फीमेल भी कोई चीज़ होती है, उसको इस तरीके से जो सेक्सुअल डिफरेंसेस हैं वो यहाँ पर पता चलते हैं, जो कि स्टेज आ जाती है यहाँ पर फैलिक की। फैलिक के बाद नेक्स्ट आ जाती है यहाँ पर लेटेंट या लेटेंसी की स्टेज आ जाती है। लेटेंसी की जो स्टेज है ये सेवन टू इलेवन ईयर्स की एज होती है। सेवन टू इलेवन ईयर्स में बच्चा जो है वो अपनी personality को थ्रू आउट उसी तरीके से डेवलप कर रहा होता है जिस तरीके से पहले हो रहा है, लेकिन उसमें एक चेंज ये आता है वो जो सेक्सुअलिटी है उसको लेकर के और ज़्यादा अवेयर होने लग जाता है, लेकिन अभी वो जो सेक्सुअल नीड है उसको क्विट करके रखता है, वो सब उसके पास नहीं आती हैं या फिर वो चीज़ें उसके बिहेवियर को इंटरफेयर नहीं कर रही होती हैं उस समय तक, इलेवन ईयर्स की एज तक। इलेवन ईयर्स के बाद नेक्स्ट जो एज आती है वो जेनाइटल की आ जाती है। ये जो एज है वो थर्टीन एंड एबव है या इलेवन एंड अबव कह लीजिए आप, ये उससे ऊपर की जो भी एजेस हैं वो सब जेनाइटल में आ जाएंगी। और यहाँ पर आपको उसके अंदर बड़े चेंजेस personality में देखने को मिलते हैं, जैसे कि एक रिलेशनशिप की नीड उसको आ जाती है, सोशल स्टेटस की एक नीड आपको उसके उसमें देखने को मिलती है, ये सब नीड और सेक्सुअल इंटाइमेसी की भी नीड जो है वो उसको इसी स्टेज में समझ में आती है, क्योंकि इसका नाम ही जेनाइटल है। अब वो सेक्सुअल जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनसे तो पहले ही अवेयर हो चुका था, लेकिन सेक्सुअल नीड से अब अवेयर हो रहा है और उसे सेक्सुअल नीड भी है, यानी कि उसको उसकी ये नीड भी कंप्लीट होनी चाहिए, ऐसा उसको इस स्टेज में लगने लग जाता है। तो ये सिगमंड फ्रायड ने टोटली personality की जो स्टेजेस हैं वो यहाँ पर डेवलपमेंट की स्टेजेस हैं वो यहाँ पर आपको क्लियरली बताई हुई। उसके बाद यहाँ पर एरिक्सन आए। एरिक्सन ने भी अपनी कुछ डेवलपमेंटल स्टेजेस दी। इन्होंने आठ स्टेजेस प्रोवाइड की जिनमें कि ये बताया गया कि personality किस किस तरीके से डेवलप करती है, किस किस तरीके से ग्रो करती है, सारी स्टेजेस इन्होंने यहाँ पर क्लियर करने की कोशिश की। तो आठ स्टेजेस में इन्होंने सबसे पहली स्टेज जो है वो इन्फेंट की यहाँ पर प्रोवाइड की। इन्फेंट की एज वही बताई इन्होंने, जीरो टू वन ईयर्स के तक की एज जो है वो यहाँ पर बताई गई, जिसमें कि इन्होंने ये बताया बच्चा सिक्योरिटी की यहाँ पर नीड रखता है, सिक्योर फील करना चाहता है, नरिशमेंट की नीड रखता है, केयर की नीड रखता है, ये सारी नीड्स वहाँ पर बच्चे की रहती है ताकि वो अपनी personality को और ज़्यादा ग्रो कर पाए। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेज इन्होंने समझाई वो इन्होंने समझाई यहाँ पर टॉडलर की। टॉडलर की जो एज है वो वन टू थ्री इयर्स की है। वन टू थ्री इयर्स के अंदर इन्होंने ये बताया कि बच्चा जो है अलग अलग टास्क को अचीव करना शुरू कर देता है, जैसे कि वो फिजिकल कुछ टास्क होते हैं, जैसे कि चलने लग जाना, जैसे कि दौड़ने लग जाना, जंप करने लग जाना, ये कुछ छोटे छोटे टास्क हैं जिनको कि कंप्लीट करने लग जाता है। बाकी इमोशनल जो नीड्स हैं वो उसकी उसी तरीके से रहती हैं, सिक्योरिटी की, न्यूट्रिशन की, ये सारी नीड्स आपको देखने को मिलती हैं। टॉडलर के बाद जो है नेक्स्ट आ जाती है यहाँ पर प्री स्कूल। प्री स्कूल की जो एज आ जाती है यहाँ पर इन्होंने बताई हुई है इसमें सबसे ज़्यादा ये बताया गया कि बच्चा जो है स्कूल जाना शुरू करता है, नई लर्निंग्स लेना शुरू करता है, नए लोगों से मिलता है, तो उसको कन्फ्लिक्ट भी होता है, फ्रस्ट्रेशन भी होता है। तो ये छोटे-छोटे कन्फ्लिक्ट जो हैं वो मैनेज करना धीरे-धीरे वहाँ पर सीखने लग जाता है। तो ये प्री स्कूल चाइल्ड को या प्री स्कूल एज में आपको बताया गया है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है स्कूल एज। स्कूल एज जो बताया गया सिक्स टू ट्वेल्व ईयर्स की एज बताई गई स्कूल एज की, और ये जो एज यहाँ पर बताई गई इसमें कॉन्फिडेंस रेज करने की एज है। बच्चा अपने कॉन्फिडेंस को रेज करने लग जाता है कि वो किस तरीके से नई नई लर्निंग्स को करे, नए नए अचीवमेंट्स करे, नए नए टास्क जो है वो करे, और कैसे वो इन सभी चीज़ों को एंजॉय भी करे, कैसे इन इन सभी अकम्प्लिशमेंट जो उसको मिल रहे हैं उन सभी चीज़ों को एंजॉय भी कर पाए। नेक्स्ट इसमें जो एज बताई गई वो एडोलसेंस की बताई गई है, जो कि आपको इसमें कैरेक्टरिस्टिक्स मेन बताए गए हैं कि उसको सेल्फ के लिए अब अवेयरनेस बढ़ने लग जाती है, जो बिलोंगिंगनेस की नीड है वो यहाँ पर बढ़ने लग जाती है। तो ये आपको एडोलसेंस में देखने को मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट आ जाता है यंग अडल्ट। यंग अडल्ट की जो एज बताई गई वो अट्ठारह से पच्चीस की बताई गई है। अट्ठारह से पच्चीस की एज में जो मेन कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पर बताए गए हैं वो इंटाइमेसी का बताया गया है। अट्ठारह से पच्चीस साल में व्यक्ति जो है जब वो डेवलप कर रहा होता है अपनी personality में, फिजिकल ग्रोथ वगैरह तो उसके ऑप्टिमम लेवल पर पहुंच चुके होते हैं, लेकिन जो उसके बिहेवियरल वाइज उसको इंटाइमेसी बहुत ज़रूरी होती है। वो इंटीमेट रिलेशनशिप्स चाहता है, वो अपने जो फ्रेंड्स हैं, कलीग्स हैं, उनके साथ भी इंडिपेंडेंस महसूस करना चाहता है। तो ये कुछ उसके personality development रहते हैं। उसके बाद नेक्स्ट जो आ जाता है वो मिडिल एडल्टहुड का जो एज है वो आ जाती है, जो कि लगभग लगभग पच्चीस से चालीस या पैंतालीस तक आपको देखने को मिलती है। इसमें क्या रहता है, इसमें व्यक्ति जो है वो मैच्योरिटी की तरफ जाने लग जाता है, व्यक्ति और ज़्यादा मैच्योर हो जाता है, रेस्पॉन्सिबल हो जाता है, उसके ऊपर कई सारी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाती हैं, फैमिली की, चिल्ड्रन की कई सारी रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ आ जाती हैं, और वो उन्हीं सबको मैनेज करने में आगे हो जाता है, और कुछ हेल्थ इश्यूज भी उसको यहाँ पर होने शुरू हो जाते हैं। उसके बाद लास्ट स्टेज आ जाती है यहाँ पर मैच्योरिटी की, जो कि पैंतालीस साल से शुरू होती है और लगभग डेथ पर ख़त्म हो जाती है। इसमें मेजर जो कैरेक्टरिस्टिक आ जाता है वो रिस्पॉन्सिबिलिटी का आ जाता है। व्यक्ति अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझने लग जाता है, अपने प्रति भी और दूसरे के प्रति भी। ये लास्ट स्टेज होती है। इसके बाद कोई भी जो personality है वो डेवलप नहीं करेगी क्योंकि पर्सन डेथ हो जाएगी। तो यहाँ पर आपको जो एट स्टेजेस हैं टोटल मैंने आपको बता दिया है, चार्ट भी डिस्प्ले कर दिया है जिससे कि आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएं। तो मैंने आपको यहाँ पर साइकोएनालिटिक थ्योरी बता दी, मैंने आपको यहाँ पर जो सॉरी साइकोडायनेमिक थ्योरी बता दी, उसके बाद मैंने यहाँ पर आपको जो स्टेजेस हैं personality development की वो आपको बता दी, और एरिक्सन की personality development की स्टेजेस भी समझा दी। अगर आपको इन टॉपिक्स में कोई डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर के पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching the video.